सो हे गाइस, आप देख रहे हैं public garage. जो आज ये गाड़ी है हमारे पास है, ये है हमारी taigun GT plus 1.5 ventilated seats. <laughs> मतलब यार बहुत ही अंदर एकदम लग्जरियस इसका जो आपको इंटीरियर है ना वो देखने को मिलता है, बहुत ही बढ़िया। मैं कुछ वीडियो से अंदर का केवल स्टार्ट करने लगा, पहले बताना, जस्ट बिकॉज यार मुझे ना थोड़ा सा प्रीमियमनेस देख के ना अंदर जैसे स्टार्ट करता हूँ ना तो और एकदम से मोटिवेशन मिलती है कि हाँ और भाई जल्दी जल्दी वीडियो और कवर करो, क्योंकि ना अंदर फीचर एक्सप्लोर करने के बाद और थोड़ा मन करता है कि और थोड़ा सा इस गाड़ी के बारे में जाने। तो ये मेरा पर्सनल अपना ओपिनियन है, मेरा खुद का माइंडसेट है। तो अंदर से पहले मैं ना हमेशा ही इंटीरियर का सोच रहा हूँ कि स्टार्ट करा करूँ। बाकी तो यार कल जैसे मैंने वर्टस का बनाया तो वो तो भाई सुपर हिट हुई, and thank you so much for showing your love and support. बहुत अच्छे खासे व्यूज़ मिले हैं मुझे उस पर। तो सेम हमारी यार ये यही है हमारी taigun, ये भी हमारी ग्लोबली एनकैप में इसने five out of five rate कर रखा है, और volkswagen की सारी गाड़ियों ने five out of five rate कर रखा है, जस्ट बिकॉज उनकी भाई बिल्ड क्वालिटी तो आपको पता ही है, बहुत ही सॉलिड बनाते हैं गाड़ियों की। बाकी ये है इसकी यार की, आपको फ्लिप की देखने को मिलती है नॉर्मल, जैसे कि हर आपको गाड़ी में देखने को मिलेगी volkswagen में, लॉक अनलॉक और बूट ओपन करने के लिए। सबसे पहले तो अब मैं इसका ना आपको पहले पुश बटन से ऑन करता हूँ गाड़ी, तो आप देखना इसका वेलकम. वही वही भाई अंदर से फील ही ऐसी आती है जो इसका थीम दे रखी है ना कि अंदर स्पोर्टियर लुक एकदम, जीटी लिखा हुआ आ गया। आर्यन एकदम खतरनाक लुक यार। अभी तो इंफोटेनमेंट सिस्टम पे जब ये पूरा चल जाएगा ना तो देखना एकदम क्लस्टर और हाँ क्या दबा के फील आ रही है भाई गाड़ी की, बहुत ही अच्छी, बहुत ही प्रीमियम जिसको हम बोल सकते हैं, जो कि आपको एक बहुत बढ़िया जो है कि ऑन रोड बाईस लाख की गाड़ी है तो इतना अच्छा प्रीमियम आपको इसका इंटीरियर देखने को मिलता है। Infotainment system plus cluster, cluster तो मुझे खास तौर से बहुत ज़बरदस्त लगता है इस गाड़ी का, बहुत ही बढ़िया एकदम। बाकी डुअल टोन में इसमें आपको डैशबोर्ड देखने को मिल जाएगा ब्लैक बीच, एंड आपको यहाँ मिल जाएगा ग्रे कलर में कुछ आपको बेल्ट लाइन जैसा टेक्सचर देखने को मिल जाएगा जो इसके अंदर इंटीग्रेट है, जो कि आपके डैशबोर्ड की इंटीरियर क्वालिटी को और बढ़ा रहा है और उसकी जो लुक्स है उसको एनहेंस कर रहा है। बाकी यहाँ पे आपको लॉक अनलॉक का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे आपके हो गए डोर, डोर हैंडल्स वही आपके ग्रे फिनिश में, यहाँ ऑल फोर पावर विंडोज आपको मिल जाते हैं, चाइल्ड लॉक और वी एम की सेटिंग्स, ये आपके फ्रंट के सारे एसी वेंट, एंड यहाँ आपको आपको मिल जाता है हेडलैम्प्स का स्विच, जो कि आपको ये रेगुलेटर फॉर्म में देखने को मिलता है, ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स में देखने को मिल जाते हैं, और ये हेडलैम्प्स आपका इंक्रीज और डिक्रीज इनकी विजिबिलिटी करने के लिए। बाकी स्टीयरिंग पे आपको सारे ही टेलीमेटिक स्विचेस देखने को मिल जाएंगे, और आपका यहाँ वाइस वर्सा, यहाँ पे आपके हेडलैम्प्स के लीवर, और यहाँ आपको मिल जाएगा वाइपर्स का रेन सेंसिंग वाइपर इसमें आपको देखने को मिल जाते हैं। आपका ये हो गया हमारा पैडल शिफ्टर्स, एंड ये सारे आपके कंट्रोल्स, जिसमें कि आपको व्यू में आप क्लस्टर की चीज़ें चेंज कर सकते हैं इसके थ्रू। आपका वॉइस कमांड हो जाता है, क्रूज कंट्रोल हो जाता है, और वॉल्यूम इंक्रीज और डिक्रीज आपका इंफोटेनमेंट सिस्टम का एयर बैग मिल जाता है। और स्टीयरिंग कॉलम की हम बात करें तो टिल्ट और टेलीस्कोपिक हमें दोनों देखने को मिल जाते हैं इसमें। बाकी एक बार स्टार्ट करते हैं भाई गाड़ी, आती है ना बहुत ज़बरदस्त लुक। बाकी यार इसकी I guess ना थोड़ा बैटरी वीक है गाड़ी की बार बार ना, और इसमें एक ये फीचर भी है, अगर आपने इसका इग्निशन ऑन कर दिया ना, और अगर कुछ भी आप उसमें, ये देखो जैसे इसमें अभी बैटरी दिखा रहा है, उसमें अगर कुछ भी काम नहीं कर रहे, खाली वो स्टार्ट है ऑन है, तो अपने आप ऑटोमेटिक ऑफ भी हो जाएगा। जैसे कि अब मैं, मैं देख चुका हूँ, खुद ऑब्जर्व कर चुका हूँ।
बाकी देखो मैंने आपको स्टीयरिंग कंट्रोल सब बता दिया, व्यू का ऑप्शन यहाँ मिल जाएगा, जिसके अंदर की आप सारी चीज़ें चेक कर सकते हो। जैसे मैंने बताया आपका यही आपको वर्टुस जैसी मैक्सिमम 95% चीज़ें सेम मिलेंगी, बस उसमें इसमें क्या है डायमेंशन का फ़र्क है और कुछ फीचर्स का फ़र्क है। बाकी इसमें भी आपको ग्लोबली एनकैप में फाइव आउट ऑफ फाइव रेट कर रखा है इसने गाड़ी ने। और ये आपका हो गया स्पीडोमीटर, एनालॉग में आप इसको कर सकते हैं और सेम आप इसको डिजिटल में भी कर सकते हैं। राइट हैंड साइड की एक छोटी सी एमआईडी स्क्रीन आप बोल सकते हो, लेफ्ट हैंड साइड की है पूरे क्लस्टर में इंटीग्रेटेड। यहाँ से अगर आपको सेटिंग करनी हो या कुछ चेंज करना हो, ऑडियो सुनना हो, टेलीफोन से कनेक्ट करना हो, average speed, days to empty, क्या हमारी गाड़ी एवरेज दे रही है, वो सब चीज़ें एंड और आपकी गाड़ी की परफॉर्मेंस कैसी है, इकॉनमी में कैसा एवरेज दे रही है, वो सब चीज़ें आप यहाँ पे अपनी एमआईडी स्क्रीन में देख सकते हो। बाकी सब आपको जैसे ये यहाँ पे मिल गया पावर ब्रेक ऑप्शन, यहाँ पे जो ये दिखा रहा है, ये जो साइन है कि अगर जब तक आप ब्रेक पुश नहीं करेंगे जब तक गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, ठीक है। हमारा रेंज टू एम्प्टी का ऑप्शन देखो अब हो गया ना बंद। अब देखो चलते चलते ना हमारा हो गया बंद। तो अब यहाँ पे यही हमारा मैं फीचर आपको बता रहा था कि अगर कुछ हम यूज़ नहीं कर रहे, कुछ आपको इग्निशन का स्टार्ट नहीं कर रहे हो, तो अपने आप ही ना ऑटोमेटिकली जो इसको ऐसा फीचर दिया है कि उस सेंस करके अपने आप ऑटोमेटिकली आपको क्लस्टर हो जाएगा बंद। देखो जैसे ये भी स्क्रीन आपकी गई, ठीक है। <laughs> तो ये फीचर ही आते हैं यार, इसको यूनिक फीचर कह सकते हो या सेफ्टी फीचर कह सकते हो। और बहुत ज़रूरी भी है कि कहीं कहीं बंदे लोग ऑन हो गई अपनी गाड़ी चलाते हैं, जिसकी वजह से बैटरी हमारी थोड़ी कम हो जाती है, तो बैटरी पे इससे इंपैक्ट बहुत कम पड़ता है। बाकी इसमें सब आपको वाइट वॉइस कमांड ये सब चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। बाकी आपका होगा, और हाँ यहाँ पे आपको ये सॉफ्ट टच मिल जाएगा आपके ड्राइविंग सीट पे, नीचे टू कप होल्डर्स, ग्रैब हैंडल्स मिल जाते हैं देखने को। बाकी आपका जो पूरा है डैशबोर्ड हार्ड प्लास्टिक देखने को मिलेगा। अब आ जाते हैं इसके इंफोटेनमेंट सिस्टम पर। तो भाई इंफोटेनमेंट सिस्टम बिल्कुल सेम एज वर्टुस जैसा है, ten point two five inches का, जिसके अंदर की आपको सारे वायरलेस कनेक्टिविटी, फ्रंट और रियर के स्पीकर्स, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी और आपका integrated two din audio and Apple CarPlay, Android Auto, ये सब फीचर आपको देखने को मिल जाएंगे। नेविगेशन एंड यहीं से आप देखो ट्रैक्शन कंट्रोल का आपको फीचर दिखा रहा है, यहीं से आप इसको ऑपरेट कर सकते हो। यहाँ से आपका ट्रैक्शन कंट्रोल हो जाएगा डिसेबल्ड, डीएक्टिव, और अगर आप इसको करोगे दोबारा प्रेस तो वो एक्टिव हो जाएगा वो, ठीक है। तो ये सब आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम में अंदर आपको सारे ही फीचर देखने को मिल जाते हैं। और भाई बाकी मैं इसके टच की बात करूँ ना, बहुत ही स्मूथ है, बहुत ही बटरी स्मूथ है, ठीक है। इतना मैंने Hyundai की गाड़ी में अभी तक नहीं देखा, अल्काजार में भी नहीं देखा मैंने, अबे बंद हो गया फिर से, ठीक है। तो ये मैंने किसी में अभी तक फीचर्स नहीं देखे भाई। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा इंफोटेनमेंट सिस्टम है। और जो इसकी डिस्प्ले है ना, मुझे डिस्प्ले बहुत पसंद आ रही है इसकी डिस्प्ले का तो मैं फ़ैन हूँ, मैं वर्टुस का भी फ़ैन हूँ, मैं इस taigun का, क्योंकि सेम यार उसी प्लेटफॉर्म पे डिजाइन है, बस डिफरेंस क्या है, हमारी वर्टुस हो जाती है सेडान में, ये हमारी आती है प्रॉपर एसयूवी, ठीक है। तो ये इसमें हमारा थोड़ा सा एक डिफरेंस है, बाकी तो सब यार आपको फीचर सेम ही मिलने वाले हैं, सेम एज वर्टुस में जो मिलते हैं। ये आपका हो गया ऑटो आईआरवीएम मिल जाता है, यहाँ sunshade with ticket holder and यहाँ सनशेड विद वैनिटी मिरर। यहाँ आपको ऑल फोर एलईडीज मिल जाते हैं, जो आपका सनरूफ होता है एलईडी सेटअप में मिल जाता है। एंड ऊपर आपको मिल जाता है इलेक्ट्रिक सनरूफ। पैनोरामिक सनरूफ होती ना तो और मजा आता, बट नो इशू, बहुत ही अच्छी है ये भी, बहुत अच्छी प्रीमियम है, अंदर से गाड़ी प्रीमियम लगती है जब भी।
बाकी यहाँ मिल जाता है आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल, ठीक है। यहाँ फ्रंट और रियर के डिफॉगर, पार्किंग हजार्ड लाइट, दो यहाँ पे आपको फ्रंट के दोनों वो वेंटिलेटेड सीट मिल जाती हैं। ऑटो ऑफ का आपको फीचर मिल जाता है। नीचे आपको मिल जाता है वायरलेस चार्जिंग का ऑप्शन, और यहाँ टू सॉकेट सी टाइप के फास्ट चार्जिंग ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पुश बटन, ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट, dsg गाड़ी का दिल भाई, डायरेक्ट शिफ्ट गियर बॉक्स बहुत अच्छा है भाई। इसमें आपको कोई भी, जैसे कि मैंने मारुति की गाड़ी में देखा ना ब्रीजा वगैरह में, उसमें लैग मिलता है। जैसे कि आपकी कोई भी ऑटोमेटिक गियर चेंज करेगी इसमें कोई लैग आपको देखने को नहीं मिलेगा, बल्कि आप खुद जो शिफ्ट करते हो मैनुअली उससे भी तेज शिफ्टिंग इसमें मिलेगी। आपको यहाँ हैंड ब्रेक मिल जाता है, टू कप होल्डर मिल जाता है, आर्म रेस्ट स्लाइडिंग वाला मिल जाता है, और यहाँ अंदर मिल जाता है कुछ स्टोरेज, हेडरेस्ट मिल जाते हैं हाइट एडजस्टमेंट वाले, ठीक है। और ये आपको हो गया glove compartment, cool glove compartment आपको देखने को मिल जाएगा इसमें। अंडर थाई सपोर्ट बहुत अच्छा है, और जो सिटिंग अपहोल्स्ट्री है ना भाई वो बहुत कंफर्टेबल है। लॉन्ग जर्नी इजीली आप इसमें कवर कर सकते हो। बाकी ये हो गया नीचे आपका डेड पेडल। डेड पेडल के साथ आप देखो एक बार डैशबोर्ड यार बहुत ही तगड़ा, और, और इसका जो एनवीएच लेवल्स है ना, क्यों? क्योंकि देखो आप डोर बहुत हैवी है इसका, ठीक है, और डोर थर्ड इतना भारी है कि जो इसका भाई लोहा यूज़ हुआ हुआ है ना अंदर से, तो एनवीएच लेवल बहुत ही साउंड फ्री गाड़ी है, ऊपर से पेट्रोल की, तो आप देख पा रहे होगे कितनी साइलेंट गाड़ी, साइलेंट कैबिन आप मैं बोल सकता हूँ। बाकी बाहर ना भी मीटिंग्स वगैरह चल रही है, थोड़ा शोर तो हो रहा है, लेकिन अंदर मुझे कुछ भी आवाज़ नहीं आ रही है। तो आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हो कि इसका जो इंटीरियर बिल्कुल ही साउंड फ्री होने वाला है। बाकी मुझे एक अच्छी चीज़ लगती है, एक सेफ्टी फीचर, पार्किंग हज़ार लाइट चलाऊंगा ना तो देखो अंदर में ना यहाँ पे भी आपको एक लाइट देखने को मिलेगी जो कि पीछे वाले को बहुत ईजी रहता है आपसे ओवर टेक करने में। तो एक सेफ्टी फीचर ये मैं कहता हूँ कि इसमें यहाँ पे भी एक लाइट होनी चाहिए कि हम अगर पास भी कर रहे हैं तो पीछे वाले बंदे को ईजिली दिख जाए कि हम राइट टर्न या लेफ्ट टर्न लेने वाले हैं। बाकी मैंने सीट अपनी पूरी पीछे हिसाब से एडजस्ट कर रखी है, माई हाइट है सिक्स फीट। तो अब देखते हैं कि पीछे हमें कितना स्पेस मिलता है रियर में। तो भाई पीछे देखो नी स्पेस बहुत इतना सारा बचा हुआ है, ठीक है, पूरी सीट है पीछे होने के बाद है। और मेरा हेड स्पेस देखो, हेड स्पेस मुझे बहुत अच्छा खासा मिल जाता है। तो आपको रियर का पूरे ही जो हेड रेस्ट मिल जाएंगे, सारे ही हाइट एडजस्टमेंट वाले मिल जाएंगे, और बीच में आपको मिल जाएगा arm rest with two cup holders. Rear में आपको एसी वेंट मिल जाएगा, टू टाइप सी वाले आपको फास्ट चार्जिंग ऑप्शन मिल जाएंगे। बीच में आपका हम्प बहुत ही डिसेंट है, ज़्यादा उठा हुआ नहीं है, तो बीच में इजीली मैं इसमें कह सकता हूँ कि छः फीट के पीछे तीनों बंदे बहुत कंफर्टेबल होकर अपनी जर्नी कवर कर सकते हैं। और सिटिंग अपहोल्स्ट्री द्वारा बहुत अच्छी है। आइसोफिक्स सीट्स इसमें आपको देखने को मिल जाएंगी। और ये रियर का हो गया यहाँ पे रूफ लैंप। बाकी देखो आप इसका इंटीरियर बहुत ही प्रीमियम लगता है ना, बहुत ही शानदार। बेशक गाड़ी इक्कीस लाख की यार, लेकिन वर्थ इट है, क्योंकि ना इक्कीस लाख में बहुत और भी गाड़ी ऐसी कंपनी जो बहुत सारे ऑफर्स दे रही हैं फीचर में, लेकिन फीचर में ना ये भी आपको कम फीचर नहीं देती है। और उसके साथ साथ ना आपको बिल्ड क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त देती है सेफ्टी रेटिंग के साथ। और इंजन इतना रिलायबल है, इतना रिलायबल है कि और कोई कंपनी volkswagen का टक्कर नहीं कर सकती। अगर इसने कस्टमर ने किसी ने चला ली तो इजीली कोई दूसरी गाड़ी पर स्विच नहीं होता। अब मैं आपको इसके सेफ्टी फीचर्स बता देता हूँ। इसमें आपको सेफ्टी फीचर मिल जाते हैं, A B S with E V D unit मिल जाती है, auto off, hill assist, hill descent control, engine immobiliser, crash sensors, automatic headlamps, auto I R V M, ISOFIX seats, छः airbags, electric stability program, vehicle stability program, मल्टी कॉलेजन ब्रेकिंग और आपका इसमें एडवांस सिलेंडर technology भी आती है, जो कि आपको वर्टस में भी टॉप मॉडल में जी टी प्लस में देखने को मिलती है। Tyre pressure monitoring system, brake disc wiping, भाई इतने सारे फीचर, इतने सारे फीचर, जैसे कि आपका ना advance cylinder technology, multi collision braking, ये हर कोई गाड़ी नहीं देती भाई। तो अगर उसमें बहुत सारे फीचर आपको देखने को मिलते हैं ना, तो इसमें वो फीचर देखने को मिलते हैं जो कोई गाड़ी अभी नहीं देती। तो इसलिए volkswagen भाई बहुत ही गिने चुने कस्टमर्स के लिए जो कि अपना फ्यूचर ये देखते हैं कि जिसमें कि वो सेफ चल सकते हैं, तो ये गाड़ी उन बेसिस पर बनाई जाती है, अपने कस्टमर के वैल्यूज़ और एथिक्स को आगे रख के उन प्लेटफॉर्म पर गाड़ी डिजाइन होती है। बाकी आई होप बहुत सारी अब इंटीरियर की बात हो गई, अब हम चलते हैं बाहर और करते हैं डायमेंशन में आपको इस गाड़ी में कैसा देखने को मिलता है। तो भाई ये हो गई आपकी फ्रंट से लुक taigun GT की 1.5, ठीक है। यहाँ आपको फ्रंट में मिल जाते हैं इसके DRLs बहुत ही बड़े से, और ये भी अंदर से इंटीग्रेट हो गए ना क्रोम फिनिशिंग के साथ ही, आपके हेडलैम्प्स में इंटीग्रेट होकर नीचे से आपके पूरे खत्म होते हैं। बीच में आपको मिल जाता है volkswagen का लोगो, एंड यहाँ आपको मिल जाते हैं टर्न इंडिकेटर्स, एंड ये मिल जाता है आपको ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स एलईडी सेटअप में। नीचे आपको मिल जाते हैं फॉग लैम्प, और इसके अंदर ही आपको मिल जाता है कॉर्नर एक लैम्प का ऑप्शन, जो कि आपको एक डार्क क्रोम में फिनिशिंग के साथ इसमें मिल जाएगा। और सारी जो इसमें कवरेज मिल जाएगी ना रेडिएटर ग्रिल की, वो आपको मिल जाएगी ब्लैक पियानो फिनिश में। बाकी देखो आप इसकी भाई जो मेन जो मैं आपको बार बार बताता हूँ, जो मानी जाती है गाड़ी आपकी वर्टस हो, taigun हो, टिगुआन हो, ये सारी जो मानी जाती हैं बिल्ड क्वालिटी भी मानी जाती हैं। और ये भी एक फीचर है, अगर आपका इग्निशन ऑन है और कोई भी वो यूज़ नहीं हो रहा ना स्टार्ट हो रहा, तो ऑटोमेटिकली हम अंदर से सेंस करके उसको ऑफ कर देगा, जैसे कि अब आपने देखा डी आर एल्स हो गई हमारी ऑफ। बाकी आप देख सकते हैं इसकी करेक्टर लाइन्स बहुत ही सॉलिड देखने को मिलती हैं यार, और प्रॉपर ना गाड़ी चलते हुए एकदम लगती है हल्क जैसी। अगर आप इसमें 21 लाख रुपए खर्च कर रहे हो ना तो वो वर्थ इट है। इसमें कहीं आपको ना कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ देखने को कहीं ऐसा कुछ फील नहीं होगा कि आपने 21 लाख लगाने के बाद भी आपको इसमें सब फीचर्स मिल जाते हैं, जो कि मैंने अभी आपको अंदर एक्सप्लेन करे हैं। बाकी अगर मैं इसकी आपको डायमेंशंस की बात करूँ ना, तो आपको जो इसमें वेट मिल जाती है 1760 एम की वेट मिल जाती है, सेम एज वर्टस। और अगर मैं इसकी साइड प्रोफाइल में आपको इसकी लेंथ की बात करूँ तो आपको मिल जाती है four double two one M M की आपको इसमें लेंथ देखने को मिल जाती है। व्हील बेस भी सेम एज वर्टस, छब्बीस सौ इक्यावन का आपको व्हील बेस देखने को मिल जाएगा। बट इसकी ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिल जाएगी बहुत ज़्यादा, वन एटी एट एम एम की। ये मान लो आप वन नाइन्टी एम एम की आपको इसमें ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाएगी, और सोलह सौ बारह एम की आपको इसमें देखने को मिल जाएगी हाइट। तो एक आपको ये जो एस यू वी है ना, प्रॉपर एक हाइट का भी बहुत मज़ा देने वाली है, क्योंकि बहुत सारी हैं आपकी, आप क्रेटा से भी देखेंगे ना तो क्रेटा की इतनी हाइट नहीं इतनी इसकी है, तो ये आपको उठी हुई गाड़ी भी अंदर से जो लगेगी ना हाइट में, जो कहते हैं कि यार थोड़ा सा एक हाइट मेंटेन नहीं कर पाते एस यू वीज़ में, तो इस गाड़ी ने वो मेंटेन कर रखा है आपको volkswagen taigun ने। आगे अब मैं करूँ इसकी साइड प्रोफाइल की बात, तो यहाँ पे देखो बढ़िया सा आपको यहाँ पे जी टी की बैजिंग देखने को मिल जाएगी। एंड जो इसमें आपको एलॉयज़ मिल जाएंगे ना, डायमंड कट एलॉयज़ मिल जाएंगे 17 इंचेस के with tyre profile of two zero five by fifty five R seventeen. Front में आपको डिस्क ब्रेक मिल, देखने को मिल जाएगा, जो कि आपको मिल जाएगा रेड कैलिपर के साथ। एंड रियर में आपको यहाँ मिल जाते हैं ड्रम ब्रेक्स इसके। बाकी रियर में ना आप एक बार इसका सस्पेंशन ट्रैवल देखिए, सस्पेंशन ट्रैवल भी बहुत अच्छा है गाड़ी का। इसमें आपको कहीं भी ऑफ रोडिंग में जाएंगे ना तो आपको कोई झटके ज़्यादा फील इसमें गाड़ी में नहीं होने वाले। बाकी आप देखिए इसका व्हील आर्च, साइड में आपको मिल जाते हैं बॉडी कलर में O R V M with turn indicator and यहाँ आपको मिल जाते हैं बॉडी कलर में door handles with a chrome finishing request sensor के साथ। ए पिलर बी पिलर आपको सारा मिल जाएगा पियानो ब्लैक फिनिश में एंड जो इसकी बेल्ट लाइन मिल जाएगी ना नीचे की आपको क्रोम गार्निश के साथ मिल जाएगी पूरी। बाकी इसमें आपको इंटीग्रेटेड रूफ रेल्स ना देके आपको ब्रिज रूफ रेल्स देते हैं, जो इस गाड़ी को थोड़ी सी और एनहेंस करती है हाइट में। थोड़ी सी उठी उठी लगती है गाड़ी है पर्सनल जो मुझे पसंद है ब्रिज रूफ रेल्स मुझे पसंद आती है। एंड ये आपकी होगी फ्यूल कैप इसको प्रेस करेंगे आप, खुल जाएगी, यहीं से प्रेस करके आप इसको बंद कर सकते हैं। बाकी एक बार आप इसकी करेक्टर लाइन्स देखिए यार। करेक्टर लाइन्स बहुत सॉलिड है, बहुत मुश्किल है। चलते हुए गाड़ी एकदम अच्छी लगती है प्रॉपर एसयूवी जो हम बोलते हैं ना कि मिड एसयूवी में जो होनी चाहिए वो लगती है। बाकी तो डायमेंशन वाइज भी ये क्रेटा से बड़ी है। आजकल जो क्रेटा मार्केट में ज़्यादा चल रही है तो उसको बहुत अच्छा कॉम्पीट करती है आपके हर चीज़ में pickup wise average wise and आपका बिल्ड क्वालिटी वाइज हर चीज़ में। बाकी मैं आपको इसके अब दिखाता हूँ रियर प्रोफाइल। तो भाई ये है रियर प्रोफाइल ऐसी हमारी taigun की। taigun की यहाँ देखने को मिल जाएगी आपको बैजिंग, पीछे जीटी लिखा हुआ, volkswagen का लोगो एंड रियर के टेल लैम्प्स जो होते हैं कनेक्टेड। अपना देखो पहले जो कनेक्टेड रियर टेल लैम्प्स का जो फैशन था या आप एरा बोल सकते हो इसी गाड़ी में था। अब इसको देखने के बाद आप देखोगे नई गाड़ियों में भी आने लगा, जैसे वेन्यू में, वरना में। तो पहले सबसे पहले इसी में आता था रियर के जो आपके टेल लैम्प्स होती थी ना वो कनेक्टेड ही होती थी यहाँ। और यहाँ आपको मिल जाएगा टर्न इंडिकेटर और रिवर्स लैम्प पीछे। पीछे रियर का वाइपर मिल जाएगा, defogger, integrated spoiler, high mount stop lamp and shark fin antenna black piano finish में। जो इसकी रूफ है पूरी की पूरी आपको ब्लैक मिलेगी। यहाँ पे आपको मिल जाता है रियर का कैमरा एंड ये आपको मिल जाए तीन रिवर्स पार्किंग सेंसर्स। नीचे आपको मिल जाएगा रिफ्लेक्टर एंड ये क्रोम गार्निश के साथ कवरेज पूरी फिनिशिंग। आप देखिए इसका ग्राउंड क्लियरेंस है ना, बहुत लाजवाब, बहुत बढ़िया सा ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाएगा इसका। बाकी बूट स्पेस आप अपने यहाँ रिमोट से भी इसको अनलॉक कर सकते हैं। इसको प्रेस करके रखेंगे तो अनलॉक हो जाएगा आपका ये बूट एंड आप इसको खोल सकते हैं। और नीचे आपको रिक्वेस्ट सेंसर भी दे रखा है। ये हो गई हमारे बूट की कहानी भाई। 300 प्लस लीटर आपको इसमें बूट स्पेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट सीट भी आपको देखने को मिल जाएंगे। एंड जो लगेज लैंप है, लगेज लैंप इसका मिलता है यहाँ, बट थोड़ी सी अभी बैटरी थोड़ी सी गाड़ी की कम है तो इसलिए वो चल नहीं रहा। बाकी स्पेयर भी मिल जाएगा आपको यहाँ पर ही ट्रंक के अंदर ही सेवन सिक्सटीन इंचज़ का। ऊपर आपकी हो जाएगी यहाँ पार्सल ट्रे। बाकी यहाँ आपको एक छोटी सी ग्रिप मिल जाएगी जिसकी वजह से आप इसको नीचे करके इसको आप बंद कर सकते हैं अपने ट्रंक को। बाकी ये हो गई भाई कहानी आपकी बाहर से बहुत सारी, ठीक है, है ना गाड़ी मस्कुलर एकदम बहुत अच्छी लगती है। रियर से भी लुक बहुत ज़बरदस्त आता है, फ्रंट से तो गाड़ी का आता ही आता है। बाकी अब इसकी हम बात करते हैं इंजन स्पेसिफिकेशन की। भाई एक चीज़ और मैं बताना भूल गया आपको, वहाँ पे ना ड्राइविंग सीट के साथ साथ यहाँ को पैसेंजर सीट पे भी आपको यहाँ मिल जाएगा रिक्वेस्ट सेंसर। दोनों ही डोर्स पे आपको रिक्वेस्ट सेंसर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा।
तो भाई ये है आपकी इंजन प्रोफाइल कुछ ऐसी taigun GT plus की, जो इसमें इंजन डिस्प्लेसमेंट आती है आती है आपकी डेढ़ हज़ार सीसी की, जो प्रोड्यूस करता है one forty seven point five B H P with two fifty newton metre का टॉर्क। जो इसमें आपको फ्यूल टाइप आता है आता है पेट्रोल का सिर्फ, टर्बो चार्ज इसमें आपको देखने को मिल जाएगा, चार सिलेंडर देखने को मिल जाएंगे, फ्यूल टैंक कैपेसिटी रहेगी आपकी फिफ्टी लीटर्स की, जो एमिशन नॉर्म है वो आपका है बी एस सिक्स, एंड जो इसका एवरेज क्लेम किया जाता है वो सत्रह अठारह का आपको हाईवे पे ईजिली आपको ये गाड़ी निकाल के दे देगी, बहुत बढ़िया एवरेज। और इसमें आपको इंसुलेशन मैट कुछ नहीं दे रखा, एज you know कि हमारा भाई पेट्रोल इंजन है, बहुत सारे इंजन है, तो एन बी एस लेवल तो बहुत अच्छे होंगे, और बिल्ड क्वालिटी इतनी अच्छी होती है तो अंदर से तो बिल्कुल जो हमारा कैबिन है बिल्कुल साइलेंट रहता है। तो ये थी इंजन स्पेसिफिकेशन कुछ इसकी ऐसी, बाकी इसको करते हैं। तो भाई ये गाड़ी ने भी, इसने भी आपके ग्लोबल एन कैप में five out of five rate कर रखा है, जैसे कि हमारे वर्तुस ने कर रखा है, तो इसने भी five out of five rate कर रखा है। तो इट मीन्स बिल्ड क्वालिटी भाई जिसके पास जैसी अभी तो शायद कैमरे में इतना ना दिख रहे हो, फ्रंट से जाके ना इतनी बढ़िया वेट है अट्ठारह सौ साठ एम एम, भाई बहुत, सॉरी सत्रह सौ साठ एम एम, इतनी बढ़िया चौड़ाई मिलती है इस गाड़ी में, बहुत ही अच्छी। और बिल्ड क्वालिटी तो है ही बहुत ज़बरदस्त। हर गाड़ी ही सारी, जैसा मैं हर बार बताता हूँ वीडियो में, सारी five out of five rate करती हैं। तो वैल्यूएबल है, मस्त वैल्यू प्रोडक्ट है। और जो सारे इसके मैंने आपको स्पेसिफिकेशन बताया ना, तो इसी रेट में आपको और भी गाड़ियाँ अवेलेबल हैं, बट ये ज़्यादा इसलिए वैल्यूएबल है क्योंकि ये भाई हमारी जो volkswagen गाड़ियाँ बनाती है हमारे कस्टमर्स के एथिक्स और उसके वैल्यूज़ पे बनाती है। जो सबसे ज़्यादा मेन है वही है कि बिल्ड क्वालिटी होनी चाहिए, जो इस गाड़ी में आपको देखने को मिलती है। बिल्ड क्वालिटी के साथ साथ सेफ्टी फीचर्स भी बहुत अच्छे देखने को मिलते हैं, जो कि मैंने आपको ये कर रहे हैं एक्सप्लेन। बाकी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करना, और कमेंट में ये ज़रूर बताना कि आपको ये गाड़ी कैसी लगती है, और कमेंट में ये और बता के जाना कि नेक्स्ट वीडियो हम कौन सी गाड़ी पे शूट करें। जल्दी से ही मैं वो गाड़ी भी कवर करूँगा अपनी नेक्स्ट वीडियो में। बाकी यहाँ तक आए हो तो यार लाइक सब्सक्राइब और शेयर बिल्कुल करके जाना। बाकी मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे कंटेंट के साथ, अच्छी गाड़ी के साथ। Till then take care, bye bye, thank you.